मनारा पर भद्दे कॉमेंट्स पास करना, मनारा को गाली देना, या फिर उन्हें थपड मारना, हर चीज के लिए सबको फटकार लगने वाली है हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं फिल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ चिल्मी जैसे कि आप जानते हैं बिग बॉस सीजन 17 का फिनाले नजदी का रहा है तो वहीं पर बिग बॉस भी तरहा तरहा के ट्विस्ट लेकर आ रहे हैं लेकिन आपने हाली के एपिसोड में देखा था कि मनारा चौपड़ा के साथ काफी बत्तबीजी हुई थी जिसके बाद तमाम फैन से लेकर सलिप्स तक भड़के थे सबसे पहले बात करें यहां विकी की तो विकी ने किस तरहा मनारा पर एक भद्दा कॉमेंट पास किया था जब मनारा मुनबवर के आगे आकर खड़ी हो गई थी तो यहां पर विकी ने कहा था देखो देखो तुम किस तरह से मुनबवर के पास बैठी हुई हो मुनबवर के ऊपर बैठी हुई हो अपनी पोजिशन देखो इस बात पर मनारा जो है वो काफी परिशानती लेकिन उससे ज़्यादा फैन्स भड़क गए थे फैन से लेकर तमाम सिलिप्स ने विकी को लेकर काफी सारी बातिंग की थी और अब इन्ही सब को वीकेंड के बार के एपिसोड में सलमान खान जो हैं पटकार लगाने वाले हैं विकी की अच्छी खाजी क्लास लगेगी कि आप किसी लड़की पर ऐसा कॉमेंट कैसे पास करते हैं वहीं अब दूसरा नंबर आता है अंकिता लोखंडे का अंकिता लोखंडे ने तो मनारा को गाली तक दे दी जिसके वीडियो वाइरल हुई थी वीडियो में हमने देखा तक किस तरह क्लियरली सुनाई दिया था कि अंकिता ने मनारा को गाली दी वहीं थर्ड नंबर पर आती है इशा मालविया जी हाँ इशा मालविया ने भी मनारा पर हाथ तक उठा दिया था उन्हें बार डांसर कहा जिसके बाद फैंस ने इशा को कहा कि इशा आप किसे क्या बोल रही है आपको पता भी है और इसी वज़े से सल्मान आज इशा की भी फटकार लगाने वाले हैं और साथ ही इशा मालविया को तो बिग बॉस के घड़ से इविक्षन होने वाला है क्योंकि हमने देखा था किस तरह से मनारा के लिए फैंस जो हैं जस्टिस की डिमांड कर रहे थे वो ट्विटर पर भी ट्रेंड कर रही थी वाला आपका क्या कहना है मनारा चॉपडा को लेकर कॉमेंट करके बताईए और सी तरह की बीबी की लेटेस्ट अब्डेट के लिए जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो इससे भी जल् हुआ